नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ते हैं सुरेन हिंदी क्लास में आवारा मसीहा रचना के बारे में, जो कि हिंदी की एक श्रेष्ठतम रचना मानी जाती है। विष्णु प्रभाकर द्वारा रची एक जीवनी परक रचना है, UGC नेट के सिलेबस में शामिल है। यानी विष्णु प्रभाकर आवारा मसीहा की रचना है। विधा इसकी जीवनी है और एक औपन्यासिक शैली में लिखी गई एक रचना है। बांग्ला साहित्यकार शरत चंद्र चट्टोपाध्याय की जीवनी है और इसका प्रकाशन मार्च 1974 में हुआ था। यानी इस रचना से संबंधित सारी बातें जो है वो हम इस वीडियो में करने वाले हैं। कहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं ये भी बताने वाले हैं। आवारा मसीहा तीन पर्वों में विभाजित है। पर्व का मतलब भाग, यानी तीन भागों में विभाजित है। हमें ये ध्यान में रखना है कि लगभग 430 पृष्ठों में इसका प्रथम संस्करण जो है वो प्रकाशित हुआ था। तीन भाग जो हैं इसके, दिशाहारा, दिशा की खोज और दिशांत, यानी इसके तीन भाग हैं। पहले भाग का नाम जो है वो दिशाहारा है, दूसरे का दिशा की खोज है और तीसरे का दिशांत है। ये प्रश्न आता है। इसके जो भाग हैं वो भी उपशीर्षकों में विभाजित हैं, यानी तीन पर्व हैं, तीनों ही उपशीर्षकों में विभाजित हैं। तो दिशाहारा में 18 उपशीर्षक हैं और दिशा की खोज में 18 उपशीर्षक हैं और दिशांत में 30 उपशीर्षकों में विभाजित है। यानी ये जो रचना है ये तीन भागों में है, तीनों ही भाग उपशीर्षकों में विभाजित हैं। दिशाहारा में 18 उपशीर्षक हैं, दिशा की खोज में 18 हैं और दिशांत में भी, दिशांत में 30 उपशीर्षक हैं। इन तीनों पर्वों में दिशा शब्द आवारा से जुड़ा है। आवारा व्यक्ति एक जगह नहीं टिक सकता है, यह बात शरत के जीवन से जुड़ी है, यानी शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के जीवन से ये बात जुड़ी है। इसमें आवारा जो है वो उन्हीं को बताया गया है। तीन भाग हैं। दिशाहारा, दिशाहारा में रंगून जाने से पूर्व का वर्णन है, यानी उन्होंने अपना जीवन जो है वो रोजगार की तलाश में रंगून गए थे और उससे पहले का जो जीवन है वो दिशाहारा में है। दिशा की खोज में रंगून के जीवन का वर्णन है। दूसरा जो भाग है दिशा की खोज, उसमें रंगून के जीवन का वर्णन है। और दिशांत जो है तीसरा भाग, उसमें रंगून से स्वदेश लौटने की कथा जो है वो वर्णित है।
यानी इसमें तीन भाग हैं, तीनों में क्या है, दिशाहारा में रंगून जाने से पहले का वर्णन है, दिशा की खोज में रंगून का वर्णन है और दिशांत में रंगून से लौट लौट रंगून से स्वदेश लौटने का वर्णन इसमें है। रंगून का है बर्मा। दिशाहारा में शरत के बचपन से लेकर यौवनावस्था तक की सारी घटनाओं का वर्णन है, यानी उसके जीवन का भटकाव है एक तरह से। दिशा की खोज में शरत की नौकरी की तलाश में कलकत्ता से रंगून का प्रयाण प्रस्तुत है, यानी कलकत्ता से वो रंगून जाते हैं, वो कहानी और रंगून की कहानी जो है वो इसके अंदर है। और दिशांत में वहां से आने के बाद में स्वदेश लौटने की कथा जो है वो उसमें है। आवारा मसीहा के प्रमुख पात्र हम देखते हैं, इसका प्रश्न जो है वो आता है। जो भी रचनाएं यूजीसी नेट में शामिल हैं उनमें इनसे संबंधित प्रश्न जो है, पात्र से संबंधित प्रश्न जो है वो जरूर पूछे जाते हैं। तो इसमें नारी पात्र हैं। प्रमुख नारी पात्रों में भुवन मोहिनी है जो शरत चंद्र चट्टोपाध्याय की माँ है, जिसने अपना जीवन जो है वो दुख में ही व्यतीत किया है। गांगुली परिवार की से संबंधित थी और इसने अपने जीवन में दुख बहुत भोगे हैं, क्योंकि इनके जो पिता थे वो यायावरी प्रवृत्ति के थे और स्वप्नदर्शी थे। दूसरी महिला पात्र है शांति, जो शरत चंद्र की पहली पत्नी है, बाद में इनका निधन हो गया था। हिरण्यमयी तीसरी महिला पात्र है जो शरत की दूसरी पत्नी है। अब जीवनी में ये बात आती है, मोक्षदा नाम की ही महिला जो है वो हिरण्यमयी जो उनकी दूसरी पत्नी है वो है, यानी मोक्षदा इसका नाम भी जो है वो आता है। ये एक बार बीमार हो गए थे शरतचंद्र चट्टोपाध्याय, तो इनकी इन्होंने सेवा की, उस सेवा से प्रसन्न होकर फिर बाद में जो है वो इन्होंने हिरण्यमयी से जो है वो शादी की, यानी मोक्षदा से शादी की और फिर उसको हिरण्यमयी नाम जो है वो नाम दिया। महत्वपूर्ण पात्र है धीरू। धीरू इनके बचपन की साथी है, साथ पढ़ती थी, बहुत प्रेम था, बहुत झगड़ते भी थे। धीरू के बारे में इसमें लिखा हुआ है कि धीरू शैशव की इस संगनी को आधार बनाकर शरत ने अपने कई उपन्यासों की नायिकाओं का सृजन किया है, जैसे देवदास की पारो धीरू है, बड़ी दीदी की माधवी माधवी भी धीरू है और श्रीकांत की राजलक्ष्मी भी धीरू ही है। यानी धीरू जो इनके बचपन की साथी थी उसको अपने उपन्यासों की कई नायिकाओं का रूप जो है इन्होंने दिया है, और जिनमें प्रमुख है देवदास की पारो।
नीरदा, नीरदा यौवनावस्था की इनकी प्रेयसी है। ये भी बहुत सी रचनाओं, बहुत से उपन्यासों की पात्र रही हैं। और जो देवदास की पारो है वो धीरू और नीरदा का ही एक मिलाजुला रूप है। एक विधवा है और एक कवयित्री भी है, जो कवि सम्मेलन वगैरह में या काव्य साहित्य गोष्ठियों में जो है वो उससे मिलती है। लेकिन ये सामाजिक बंधनों में बंध करके नीरदा जो है उससे वो विवाह नहीं कर सकता है, लेकिन वो उसकी प्रेयसी है क्योंकि वो एक विधवा जीवन व्यतीत करती है। वो एक बार उसके घर जाता भी है, लेकिन नीरदा कह देती है कि यहाँ तुम्हें कोई देख लेगा तो बवाल खड़ा हो जाएगा। पुरुष पात्र, प्रमुख पुरुष पात्रों में मोतीलाल जो इनके पिता हैं, जो शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के पिता हैं मोतीलाल, ये यायावर प्रवृत्ति के स्वप्नदर्शी व्यक्ति थे। दूसरे हैं सुरेंद्रनाथ जो इनके मामा हैं और इनके मित्र भी रहे हुए हैं और रिश्ते में मामा लगते हैं। तीसरे हैं राजू उर्फ इंद्रनाथ जो इनके एक मित्र थे, इनके एक मित्र थे। इनका जिक्र भी जो है वो इसमें बहुत आया है। विष्णु प्रभाकर ने प्रथम संस्करण की भूमिका में लिखा है, यानी जब इसका प्रथम संस्करण प्रकाशित हुआ तो उसकी भूमिका में विष्णु प्रभाकर ने लिखा है कि सन उन्नीस सौ उनसठ में मैंने अपनी यात्रा आरंभ की और अब उन्नीस सौ तिहत्तर है, यानी लगभग चौदह पंद्रह वर्ष जो है वो इन्होंने इस साहित्य रचना के अंदर जो है वो अपना समय लगाया है और एक श्रेष्ठतम रचना जो है वो हिंदी साहित्य को प्रदान की है। और इनसे बहुत से लोगों ने पूछा भी है कि आपने एक बांग्ला साहित्यकार की जीवनी लिखने की कैसे सोची, तो इन्होंने कहा है कि जैसे प्रेमचंद की जीवनी जो है उनके पुत्र ने अमृत राय ने लिख दी है और उनके जीवन के बारे में हम उसमें पढ़ सकते हैं। निराला की जो जीवनी है, जो श्रेष्ठतम रचना है, वो रामविलास शर्मा ने निराला की साहित्य साधना के रूप में लिख दी है। तुलसीदास के जीवन को हम मानस के हंस में पढ़ सकते हैं, जिसे अमृतलाल नागर ने लिखा है। तो जबकि शरत चंद्र चट्टोपाध्याय जो इनको बहुत प्रभावित करते थे, वो ये सोचते थे कि इनका जीवन जो है वो ऐसे ही छुप जाएगा, तो इसलिए इन्होंने शरत चंद्र चट्टोपाध्याय जो है उनकी जीवनी लिखने की सोची। और ये कहते हैं कि मुझे चौबीस घंटे ये बात जो है वो बेचैन करती थी।
अनेक पात्रों की क्रम स्थली भागलपुर है, यानी इसमें जितने पात्र आए हैं उसमें सब में भागलपुर जो है वो क्रम स्थली रहा है। इनके मित्र जो हैं वो भी भागलपुर में इन्हें मिले थे, राजू इंद्रनाथ। उन्हें पता चला कि देवदास की जो चंद्रमुखी है वो भी भागलपुर की ही है। देवदास की चंद्रमुखी जो है वो भागलपुर की। इनका एक श्रेष्ठ उपन्यास है देवदास, जिस पर हिंदी सिनेमा में फिल्में भी बनी हैं। तो उसमें दो पात्र हैं, महिला पात्र हैं, पारो और चंद्रमुखी। देवदास की जो चंद्रमुखी है वह भी भागलपुर की है। वह मंसूरगंज की प्रसिद्ध तवायफ कालिदासी थी, जिसको शरत चंद्र ने चंद्रमुखी नाम दिया, जो वास्तव में चांद जैसी थी। तो चंद्रमुखी जो है वो भी भागलपुर से ही संबंध रखती थी। ये भी इन्होंने जो है वो अपने शोध कार्य में इसको खोजा था। तो ये थी आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर की रचना। इसमें प्रमुख चीज हमें याद रखनी है इसके पात्र, पुरुष पात्र में मोतीलाल, सुरेंद्रनाथ और राजू उर्फ इंद्रनाथ हैं। महिला पात्रों में नीरदा जो इनकी यौनावस्था की प्रेयसी है, और धीरू जो इनके बचपन की साथी है, और हिरण्यमयी शांति इनकी दो पत्नियां हैं, और भुवन मोहिनी इनकी माता है। एक महत्वपूर्ण बात इसमें याद रखने की यह है कि इसके जो तीन भाग हुए हैं जिनको पर्व नाम दिया है, और दिशाहारा, दिशा की खोज और दिशांत, इनके तीन भागों के नाम हैं। ये हमें याद रखना है। फिर मिलेंगे किसी अच्छी रचना के साथ, तब तक के लिए बाय।